नमस्कार दोस्तों, मैं मुस्कान स्वागत है आपका हरबर 24 में स्टॉबेरी लेक्स जीने तवचा पर गहरे दाग या छोटे बंस के रूप में देखा जा सकता है इसके बचाव के पाँच आसान तरीके नमबर वन, लेक्स पर स्टॉबेरी के समान दिखने वाले स्वाट्स को कम करने के लिए स्किन को एक्सफोलियेट करना बहुत जरूरी है इसके लिए बेकिंग सोडे का इस्तमाल किया जा सकता है इससे तवचा की चमक दुबारा लौट आती है दो चममच बेकिंग सेड़ो को आधी बालटी पानी में मिलाए उसके बाद अपनी पैरो को उसमें कुछ देर के लिए डिप रखे 10 से 15 मिनट तक लेक्स को पानी में डिप करने के बाद लेक्स को नौर्मल पानी से धोले बेकिंग सोडे को स्किन पर लगाने से तो अच्छा का कालापन दूर होने लगता है अपने एंटी माइक्रोबियल गुडों के चलते स्किन रिलेड़िट प्रॉबलम को दूर करते हैं इसे अपलाई करने के लिए एक चम्मच जो जोबा तेल में दो तीन बून टीट्री ओयल की मिलाएं और अपने पैरों पर मसाज करें 10-15 मिनट तक तेल को पैरों पर लगा रहने दे उसके बाद गीले तॉलिये या नॉर्मल पानी से पैरों को धोले इसे ओवरनेट लगा कर भी रख सकते हैं टीट्री ओयल की मदद से स्किन एलर्जी को पिगमेंटेशन से बचाया जा सकता है स्किन को रूखेपन से बचाने के लिए ओयल और ब्राउन शुगर को अपलाई करना ज़रूरी है पैरों की स्किन को दाग से मुक्त करने के लिए आधा चम्मच ब्राउन शुगर आधा चम्मच ओलिव ओयल मिलाए इसके बाद इस मिश्टन में 4-5 लॉंग का तेल डाले इसे पैरों पर 2-3 मिनट तक रगड़े और उसके बाद पानी से धोले इससे तवचा में मौजूद डेड स्किन्स सेल्फ निकलने लगते है बटर मिल्क में लक्टिक एसिड पाया जाता है इससे तवचा का रंग अपने आप निखरने लगता है साथ ही पोर्स में जमा डस्ट को भी बाहर निकालने में ये हल्प करता है इसके लिए एक कप बटर मिल्क में एक बाल्टी पानी में डाले और उससे नहाए इससे तवचा में नमी बरकरार रहती है साथ ही टैनिंग की समस्या भी दूर हो जाती है अलोवेरा में स्किन हीलिंग प्रॉपर्टी मौजूद होती है इससे तवचा में कोलेजन बनने लगता है और दाग धब्बे दूर होते हैं अलोवेरा जेल को लगाने से पैरों को ठंडक का एसास होता है इसे डेली लगाने से स्किन टैनिंग में भी फायदा मिलता है इसे स्किन पर लगाने के लिए एलोवेरा जेल को हथेली पर लेकर पैरों पर मसाज करें इससे उब्रे हुए पोर्स टाइट होने लगते हैं ऐसी ही जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हर्बर्ट 24